कौन नहीं चाहता है कि उसका स्कीन हेलदी, एक्निक फ्री और ग्लोईन दिखे हलो एब्रिवान, वेलकम बाग तू माई चानल आई होप आप सभी लोग अच्छे और स्वास्थ होंगे और मेरी इस वीडियो को जो पहली बार देख रहा है प्लीज में चानल को लाइक और सब्सक्राइब करें और नीचे जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूले ताकि मैं नेक्स्ट कोई वीडियो आप लोगों से सियर करूँ आप उसको देखना ना भूलें चलिए इसे के साथ मैं आज का वीडियो स्टार्ट करती हुम वैसे मैं बहुत दिनों बार आज jumpsumen related कोई वीडियो आप लोगों से सियर कर हुँ अक्चिल NK् कुछ दिनोंसे मुझे टायम ने मिल रहाता की कोई remedies आप लोगों से शियर करूँ थोड़ा बहुत बीजी चल रही थी तो वीडियो बनानी पा रही थी तो चलिए आज में आप लोग से कुछ सिंपल सा एक फेस क्लीन अप शेयर करने वाली हो वैसे मैंने बहुत सारे होम्रेमेडिस ट्राइक किया है और उसके रिजल्ड भी अच्छे थे तो उसी में से मैं य क्या-क्या इंग्रीडियन चाहिए और उसको कसे करना है चलिए बताती हुँ सबसे पहले आपको क्या आपको क्लीन करना है कुछा दूद कुछा दूद किए किए सबढ़े ralya में कुछा दुद कर लिया था है उसके बाद इस अपने सब्सक्र था है यह देखे, मैंने दूल लिया है, क्यामरे में देख नहीं रहा है, अच्छे से मेरा फेज अच्छे से क्लीन हो गया है, अब हमें क्या करना है, स्क्रब करना है तो इसक्रब बनाने के लिए आपको चाहिए मसूर दाल का पाउडर, मेरे पास मसूर दाल पड़ा था, उसी का पाउडर बना लिया है, और नेक्स्ट आपको चाहिए शहद और कॉफी पाउडर, अपने इसाफ साफ ले लिजिए और इन सब को गुलाब जल से अच्छे से मिक कर लिजिए और आपका इसक्रब रेडी हो जाएगा, इसक्रब को हलके हाथों से धीरे-धीरे मसाज करना है, कॉफी के बहुत ही अच्छी खुस्बूर आ रही है, ध्यान रखिएगा इसको ज्यादा रगड़ना नहीं है, बिल्कुल हलके हाथ से इसको मसाज करना है, और इ मैंने फेस को बास कर लिया है, आप चाहे तो गिला कपड़ा करके भी पोच लेंगे, यह दिख, में कपड़े गिले हो गए, इग्नोर करिए, चलेए, अब हम लगाएंगे फेस पैक, तो फेस पैक बनाने के लिए, फिर से हमें मसूर दाल के पाडर लेना है, और कस्तूरी ह हल्दी नहीं है, तो अप नॉर्मल भी हल्दी ले सकते हैं और दूद, इन सब को अच्छे से मिक्स करना है, और हमारा फेस पैक रेडी हो जाएगा. फेस पैक रेडी हो गया, इसको ड़ाना है, लगाना है। तो अच्छे से मेरा फेस और नेकेरिया में लग गया है इसको 20 मिनूर तक रखना है फिर नॉर्मल पानी से वाश कर लेना है तो इस पेस क्लिनप को आप जरूर ट्राइ करिएगा तब तक के लिए बाई बाई टेक केर और हाँ अगली बार मैं फिर से कोई अच्छा और बढ़िया वाला होम रेमेडिस लेके आओगे तब तक के लिए बाई बाई